हेलो दोस्तो, The Ultimate चैनल में आपका स्वागत है हमारे Most Popular Dog Breed की सीरीज में आज हम बात करेंगे बीगल के बारे में तो बीगल के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को बीगल्स को ओरिजिन United Kingdom से है वैसे तो बीगल्स कई सो सालों से हमारे साथ रहते आए हैं लेकिन आज कल जो हम बीगल्स देखते हैं और ऐसे पैट घर में रखते हैं वो 19th century के दौरान डिवलप हुई थी बीगल हाउन टाइप डॉग्स होते हैं और England, Wales और France में पैदल चलने वाले हंटर इन्हें एक साथ जुंड में लेके जाये करते थे ताकि Rabbit का शिकार करने में मदद हो सके लेकिन Rabbit के साथ साथ ये दूसरे जानवरों का शिकार करने में भी मदद करते थे जैसे कि Jackals और Wild Pig आज के जमाने में भी बीगल्स को England और Wales के कई हिस्तों में एक साथ जुंड में ले जाके शिकार किया जाता है लेकिन ज्यादातर बीगल्स घर में as a pet रखे जाते हैं बीगल्स की ब्रीड छोटे ऐनिमल्स और छोटे बच्चों के साथ भी बहुती friendly और lovable होते हैं इनकी इसी खासियत की वज़े से ये चोटे बच्चे और दूसरे एनिमल्स के साथ भी आसानी से रह सकते हैं बीगल्स बहुती social dogs होते हैं और इन्हें हमेशा किसी न किसी के साथ की जरुरत होती है अगर आपने अपने बीगल को घर में अकेला छोड़ दिया तो जादतर ये बीगल घर पे अकेला होने पर हाउलिंग करते हैं या फिर घर की चीजों को तोड़ते हैं या फिर उन्हें काटते हैं बीगल बहुती curious और active dogs होते हैं इन्हें घर से बाहर रहके घूमना बहुत पसंद होता है लेकिन इनकी इसी आदत की वज़े से ये कभी-कभा रोट पर भी चले जाते हैं और इनका accident भी हो जाता है तो अगर आपके पास बीगल है तो प्लीज उन्हें अपने साथ पार्क में वॉक के लिए लेके जाय करें उन्हें ऐसा खुला छोड़ना उनके लिए खतरनाग भी हो सकता है ज्यादा खाना खाने की वज़े से बीगल कभी-कभार ओवरवेट भी हो चाते हैं तो आप अपने बीगल को ज्यादा ओवरफीड ना करें अब बात करते हैं ट्रेनिंग के बारे में तो बीगल की ब्रीड बहुत ही intelligent होती है इसलिए इन्हें train करना आपके लिए easy हो सकता है लेकिन अगर आप इन्हें train नहीं करना चाते या फिर आपके पास इन्हें train करने का time नहीं है तो भी कोई बात नहीं क्योंकि ये डॉग बच्पन से ही बहुत ही friendly और social dogs होते हैं लेकिन इन्हे physical exercise की बहुत जरूरत होती है तो इसलिए दिन में कम से कम 20 से 40 मिन तक आप इन्हे physical exercise जरूर कराए बीगल किसी भी weather में असानी से रह सकते हैं चाए वो cold हो या फिर hot लेकिन ज्यादा humidity होने पर इन्हें घर के अंदर ही रखा जाए तो अच्छा है बीगल मीडियम साइज और स्मॉल साइज अपाटमेंट में असानी से रह सकते हैं लेकिन इन्हें हर रोज पार्क में regular walk के लिए जरूर लेकर जाए इंडिया में बीगल की प्राइस 15,000 से लेके 25,000 तक के बीच हो सकती है बीगल बहुत ही अच्छे family dogs होते हैं और ये छोटे बच्चों के साथ भी बहुत ही caring और gentle होते हैं लेकिन बीगल अच्छे guard dog बिल्कुल नहीं होते बीगल का short coat होने के कारण इन्हे regular grooming की जरूरत नहीं होती लेकिन इन्हें दो हफते में कम से कम एक बार जरूर नहलाना चाहिए बीगल कई coat colors में भी पाए जाते हैं जैसे कि brown white, orange white और white tan बीगल का weight 10 से लेके 20 kg तक हो सकता है इनकी life span 11 से लेके 15 साल तक के बीच होती है तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो बीगल के बारे में और popular dog breeds के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को लाइक करें, शेर करें और कमेंट करें इस वीडियो पे थैंक यू